Hello friends, good morning. December series start हो चुकी है और नवंबर आपका एंड हो गया। नया मंथ, नई स्टार्टिंग और सबसे इम्पोर्टेंट बात, आज की डेट यानी कि मार्केट तीन दिन सैटरडे संडे और मंडे भी ऑफ था, खुलेगी, तो थोड़ा सा तसल्ली से, थोड़ा सा आराम से और पेशेंस की रिक्वायरमेंट ऐसे टाइम पे थोड़ा ज़्यादा होती है। अब आप कहोगे क्यों? क्योंकि जब मार्केट एकदम बिल्कुल छुट्टी के बाद ओपन होती है तो आपको तसल्ली रखनी चाहिए। मेरा ये मानना है तसल्ली से मार्केट में एकदम हबड़ा तबड़ी नहीं करनी, थोड़ा तसल्ली से जाना है और साथ के साथ आज के मार्केट के हाल को देखते और समझने की कोशिश करते हैं क्या कुछ चल रहा है। एशियन मार्केट्स, अमेरिकन मार्केट्स कल ओपन थी और उसका असर आज एशियन मार्केट में दिख रहा होगा। Dow Jones दो सौ सत्तर पॉइंट की गिरावट यहाँ पे कल की डेट में यानी कि मंडे को देखने को मिली। Nasdaq सात पॉइंट डाउन रहा। और अगर मैं इस मार्केट का असर एशियन मार्केट में देखूं तो सिंगापुर Nifty देखिए तेरह हज़ार पे अभी ट्रेड कर रहा है। जापान के निकेई में पॉजिटिविटी आप देख पा रहे हो थ्री एटी की। स्ट्रेट टाइम्स तीन पॉइंट, हैंगसेंग एक सौ उनतीस पॉइंट की तेजी, ताइवान वेटेड, तो मार्केट पॉजिटिव ग्रीन ही यहाँ पे अभी देखने को मिल रही है। लेकिन क्या इंडियन मार्केट में आज गिरावट आने वाली है? अगर मैं देखूं Nifty को, सिंगापुर Nifty ने आज गैप अप क्रिएट किया। ये मान के चलिए बारह हज़ार नौ सौ पचास से सीधे ओपन होके तेरह हज़ार सत्ताईस यानी कि साठ सत्तर पॉइंट का जंप, गैप के साथ साथ ये जंप भी देखने को मिला। उसके बाद नीचे गिरा, नीचे गिर के लोअर हाई बना के अभी डाउन साइड मोमेंटम देखने को मिल रहा है। आप इसको लोअर हाई भी कह सकते हो। अभी लोअर लो की फॉर्मेशन के बाद अगर यहाँ पे जंप होता तो आप कहोगे भैया ये तो लोअर लो की फॉर्मेशन थी, अभी और मूवमेंट देखने को मिल रहा है। चलिए, ये तो आपने मार्केट का, ग्लोबल मार्केट का हाल देखा। कुछ स्टॉक्स जो आज चर्चाओं का विषय बनने वाले हैं वह है मारुति, Mahindra and Mahindra, Tata Motors, Bajaj Auto. ये मान के चलिए कि ऑटो सेक्टर की कंपनीज, क्योंकि आज एक दिसंबर है, नवंबर महीने में इन्होंने कितना माल बेचा उसका सारा लेखा जोखा आपके सामने निकल के आएगा। और वो सामने जब निकल के आएगा वो लेखा जोखा, तो आपको आगे की यहाँ पे डायरेक्शन मिलेगी कि क्या हो रहा है ऑटो सेक्टर में, क्या पॉजिटिविटी है या नहीं है। क्योंकि अभी फेस्टिव सीजन फेस्टिव सीजन जो है वो आपने देखा नवंबर में था और उसमें बहुत सारे डिस्काउंट ऑफर्स चल रहे थे, तो सेल बढ़ी या नहीं बढ़ी। साथ के साथ डॉक्टर रेड्डी लेबोरेटरीज की बात करें तो उन्होंने सैटरडे को एक ग्लेनमार्क फार्मा के साथ एक पैक्ट साइन किया है एंटी एलर्जी ब्रांड एक्वायर करने का। और अभी मैं आपको लेके चलता हूँ यहाँ पे टेक्निकल चार्ट्स के ऊपर। जरा देखिए टेक्निकल चार्ट्स, Nifty का ये टेक्निकल चार्ट है, मंथली चार्ट है। जरा तसल्ली से देखिए इस मंथली चार्ट को, कितनी बड़ी गिरावट जिसकी स्टार्टिंग जनवरी से हो गई थी और जनवरी के बाद जब ये स्टार्टिंग हुई तो ये फिर फरवरी मार्च में कंटिन्यू रही। लेकिन उसके बाद Nifty को अपने ऑल टाइम हाई पे आने में कितने महीने लग गए आप देख सकते हो क्लियरली, सात से आठ महीने का वक्त इसको लगा। लेकिन उसके बिटवीन भी इसने आपको बढ़िया आपको कंसोलिडेशन यहाँ पे दिया और फिर अभी लास्ट नवंबर का मंथ बहुत ही ज़बरदस्त मंथ था, जंप वाला मंथ।
जब आप मंथली चार्ट्स को फॉलो करते हो तो हमेशा याद रखें इसमें आपको बहुत सारे अप डाउन देखने को मिलते हैं, तो आप उन उन अप डाउन्स की फिक्र बिल्कुल भी नहीं करते हो क्योंकि वो आप मंथली चार्ट को फॉलो करते हो जो बहुत ही टाइम वाला होता है। आप देख सकते हो यहाँ पे मंथली चार्ट को अगर मैं वीकली पे देखूँ तो इन करेक्शंस को देखिए जो मंथली पे नहीं दिख रहे थे लेकिन वीकली पे दिखते हैं। ये माइक्रोस्कोपिक व्यू हम क्यों लगाते हैं? ताकि हम छोटी छोटी चीज़ों को भी यूज करके वहाँ पे छोटी छोटी अपॉर्चुनिटीज़ का भी फ़ायदा ले जा पाए। मंथली वीकली के अलावा अगर हम इनको और डिटेल में देखें तो डेली आवरली की अपॉर्चुनिटीज़ का भी हम फ़ायदा ले पाए, क्योंकि वीकली भी अपने आप में एक बहुत बड़ा टाइम फ्रेम होता है। Nifty का पिछला वीक काफ़ी खतरनाक इंडिसीजन वाली कैंडल बनती हुई आपको देखने को मिली। ये देख सकते हो आप, पीक पे ऐसे इंडिसीजन वाली कैंडल का बनना, एक वो भी देखिए बिल्कुल इंडिसीजन वाली कैंडल का बनना एक खतरे की निशानी है। खतरे का ये मतलब नहीं है कि स्टॉक ये Nifty ऊपर नहीं भाग सकता। हाँ, आपको कॉशन की ज़रूरत है, आपको यहाँ पे अपने स्टॉप लॉसेस को टाइट करने की ज़रूरत है। ये अलार्मिंग सिग्नल आपको मिलता है, आपने आपको ये अलार्मिंग सिग्नल मिला, लेकिन खतरा इससे ज़बरदस्त तब हो जाएगा जब इस जो पिछले वीक का जो बॉटम पॉइंट है वो क्रॉस हो जाएगा, यानी कि ट्वेल्व थाउजेंड एट हंड्रेड का ये बॉटम पॉइंट है। जब ये क्रॉस हो जाएगा तो आपकी जो फॉर्मेशन होगी वो जॉइंट फॉर्मेशन होगी, और नेक्स्ट वीक अगर इसके हाई को पार ना कर पाए और लो को पार कर दे, यानी नेक्स्ट वीक का हाई इसके हाई को पार ना कर पाए और लो को यहाँ पे पार कर दे, तो फिर आपके लिए ये एक बड़ा अलार्मिंग सिग्नल है। और वैसे भी जब देखिए मार्केट अभी अगर आप वीकली पे देखो तो बुलिश क्रॉस के बाद काफ़ी ऊपर जा चुकी है और एक्सपेक्टेशन ये रही है कि जितना ये ऊपर जाए correction at least twenty E M A के नियर आके फिर से एक सपोर्ट लेने की कोशिश करे। तो अलार्मिंग सिग्नल अभी हमें जरूर मिला है, लो पार करते ही थोड़ा सा कंफर्मेशन यहाँ पे होगा। वीकली चार्ट बुलिश क्रॉस बना और उसके बाद क्या जबरदस्त जंप देखने को मिला। अब आप कहोगे मज़ेदार। देखिए कभी भी किसी भी टाइम फ्रेम को आप देख रहे हो, समझ रहे हो टेक्निकल चार्ट पे, ये हमेशा ध्यान रखने वाली बात है। और ये ध्यान नहीं, मैं कहूँगा पैसा कमाने वाली बात है कि क्रॉस के बाद हमेशा एक्सपेक्ट किया कीजिए कि करेक्शन आएगा। अगर नहीं आता तो छोड़ दीजिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। मार्केट में बहुत सारे ऐसे स्टॉक्स हैं जो इस तरीके से बहुत बड़े बड़े मूव्स दे देते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आपको हर किसी स्टॉक को पकड़ना है, लेकिन इस बार की जो मैं आपको बात बताने वाला हूं वो तसल्ली से देखिए। ये बड़ी कैंडल जो आपने देखी थी ना, ये लाल कैंडल जो आप देख पा रहे हो, ये कैंडल यानी कि वेडनेसडे की जो कैंडल है वो अपने आप में बहुत ही अलार्मिंग कैंडल थी। अब आपको यार कैसी अलार्मिंग कैंडल, ये कैंडल कुछ इस तरीके से कैंडल्स थी जो कि पीक पे बनती है, बड़ी रैली के बाद बनती है। इन बड़ी रैली के बाद जब ऐसी कैंडल्स बनती है तो हमें क्या दिखता है, आगे आने वाले कुछ दिन हमको हॉल्ट पीरियड दिखता है, जिसको हम कहते हैं कि थोड़ा इंतज़ार, थोड़ा सा रेस्ट हो रहा है। ये मैं आपको इसीलिए बता रहा हूँ यहाँ पे क्योंकि हमको उसके बाद थर्सडे और फ्राइडे रेस्ट पीरियड दिखा और इस रेस्ट पीरियड के ओवर होते ही हमको बहुत सारी शॉर्ट की अपॉर्चुनिटीज मिलती है, चाहे वो कम टाइम के मिले चाहे वो ज़्यादा टाइम के लिए मिले।
लेकिन बहुत सारी शॉर्ट की अपॉर्चुनिटीज होती हैं और इस रेस्ट पीरियड के आगमन जो होता है वो कुछ टाइम पहले से यहाँ पे देखने को मिला था आपको। ये देखिए, ये कुछ टाइम पहले से ये आगमन आपको देखने को मिल गया था कि मोमेंटम में कमी है और ये मोमेंटम और डाउन आता जा रहा है। अब मैं आपको थोड़ा सा इसको इरेज करता हूँ और इस रेस्ट पीरियड का फ़ायदा आप कब से ले सकते हो। देखिए ये जैसे ही इसका लो हाई क्रॉस नहीं होना चाहिए, क्योंकि एक दो दिन क्या पता अभी और ये रेस्ट पीरियड में रहे, जैसे यहाँ पे तीन दिन रेस्ट पीरियड में रहा था डाउन के बाद, तो ऐसा आपको पता नहीं है। लेकिन एक बार जो आपकी सेंटर कैंडल बनेगी ना, जो जॉइंट कैंडल बनेगी, उसका लो ब्रीच हो जाए, मान लीजिए यही आपका जॉइंट कैंडल है, इसका लो ब्रीच हो जाए, तो फिर छोटे टाइम फ्रेम के हिसाब से आपको पैसा कमाने का मौका मिलता है। अभी देखिए आप मोमेंटम देख पा रहे हो और लो ब्रीच आपको प्राइस में बाद में बल्कि आर एस आई में पहले ही देखने को मिल जाता है। तो जैसे ये ब्रीच होगा, अब आप कहोगे हाँ भाई अभी ये फिलहाल ट्वेंटी के आसपास सपोर्ट लेने की कोशिश करेगा, तो कहीं ना कहीं आपको ये लगेगा यार twelve thousand eight hundred, twelve thousand nine hundred के लेवल से ट्वेल्व थाउजेंड सिक्स हंड्रेड यानी कि तीन सौ पॉइंट का, और Nifty में एक लॉट सेवेंटी फाइव का होता है। और आप खुद देखिए कि एक लॉट तीन सौ पॉइंट का आपके यहाँ पे कमाई देखने को मिल रही है, तो कितना आपने कमा लिया। तो ये डिपेंड करता है छोटे टाइम फ्रेम बड़े टाइम फ्रेम में जिस तरीके से आप समझते हो, तो ये आपके लिए फ़ायदा पैसा कमाने का मौका होता है। और कहीं ना कहीं आवरली भी सिग्नल दे रहा है, अगर ये चीज़ें यहाँ पे नॉर्मलाइज नहीं हुई तो हमको अगर ये लो बारह हज़ार आठ सौ के लेवल का पार होता है तो हमें और पेन देखने को मिल सकता है। अगर मैं आवरली में देखूँ, फिलहाल जो सिचुएशन मुझे आठ दस घंटे की देखने को मिल रही है, मुझे आर एस आई पे लोअर हाई बनता हुआ, लोअर लो बनता हुआ, लोअर हाई बनता हुआ दिख रहा है, जो कि एक सिग्नल है, अलार्मिंग सिग्नल है भैया। जो ये दो दिन का हॉल्ट बना है, ये एक दिन हॉल्ट बन सकता है या फिर कंटिन्यू हो सकता है फॉल। Bank Nifty की ओर चलते हैं और समझने की कोशिश करते हैं। Bank Nifty अक्टूबर नवंबर माला माल कर दिया भाई, अक्टूबर नवंबर ने माला माल कर दिया। लेकिन जरा देखिए मज़ेदार मैं कहूँगा Bank Nifty ने, क्योंकि ये सबसे लास्ट भागा और जब ये भागा तो बढ़िया कमाई करके दी। अब अब बारी है करेक्शन की, क्योंकि बुलिश क्रॉस की फॉर्मेशन हो चुकी है वीकली पे। तो याद रखें आज की date first December, bullish cross की फॉर्मेशन वीकली पे हो चुकी है। It means we need correction. अब आपको क्या कैसी बातें करते हो करेक्शन। देखिए bullish cross last bullish cross weekly पे बना था दो हज़ार सोलह जून में, और उसके बाद कुछ दिनों बाद, कुछ हफ्तों के बाद, दिनों के बाद नहीं कहूँगा, कुछ हफ्तों के बाद एक बड़ी करेक्शन यहाँ पे आई थी। ये ऐसा नहीं कि यहाँ से भाग नहीं सकता, भाग सकता है, लेकिन अगली जो करेक्शन आएगी वो आपके लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी होने वाली है। याद रखें इस चीज़ को, गोल्डन अपॉर्चुनिटी। और जो स्टॉक Bank Nifty के इंडेक्स को फॉलो कर रहे होंगे, कई स्टॉक नहीं भी फॉलो करते हैं लेकिन मेजर स्टॉक्स यहाँ पे फॉलो कर रहे होंगे, उसको नज़रों में डालना। और साथ के साथ मैं आपको कहूँगा अगर ये करेक्शन आएगी तो ये करेक्शन, क्योंकि आपने ऑलरेडी देखा कि बहुत ज़बरदस्त एक छोटा सा तीन वीक का हॉल्ट यहाँ पे मिला था, लेकिन बड़ी रैली, उस बड़ी रैली के बाद अगर आप करेक्शन की एंटिसिपेशन करते हो तो मैं यहाँ पे छब्बीस हज़ार से लेके चौबीस हज़ार की रेंज, अब आपको ये तो बहुत बड़ी रेंज है क्योंकि यहाँ पे two hundred two hundred वीक्स का एस एम ए है और उसके बाद बुलिश क्रॉस, फिर फिफ्टी और ट्वेंटी, साथ के साथ चाहे एक वीक में आए, दो वीक में आए, तीन वीक में आए, ऐसा नहीं कि सीधे एक ही वीक में यहाँ से यहाँ, नहीं, ये कंटिन्यू धीरे धीरे रह सकते हैं और वो इस तरीके से जिग जैग मोशन करके भी आ सकती है। तो ये करेक्शन के बारे में हम मार्केट को प्रिडिक्ट तो कर नहीं सकते, लेकिन हाँ एक करेक्शन का एंटिसिपेशन यहाँ पे जरूर है और एक करेक्शन की रिक्वायरमेंट जरूर है Bank Nifty में, जो कि आने वाले टाइम पे और ज़्यादा बायर्स को अट्रैक्ट करने वाली है। अब मैं डेली टाइम फ्रेम पे देखता हूँ इसको, देखिए ये जो कैंडल बनी ना वेडनेसडे की, सेम सिचुएशन जैसा Nifty का, अभी हॉल्ट पीरियड चल रहा है, एक बड़ी लाल कैंडल बहुत टाइम बाद बनी, ये हॉल्ट का अलार्मिंग सिग्नल है, कंफर्मेशन तब होगा जब जॉइंट की फॉर्मेशन हो जाएगी। तो इस तरीके से स्ट्रक्चर आपको देखने को मिलता है, जो कि आप कहते हो हाँ भैया जॉइंट की फॉर्मेशन होगी, अब मैं इसमें शॉर्ट ट्रेड्स ले सकता हूँ। साथ के साथ आर एस आई भी आपका लोअर हाई लोअर लो का सपोर्ट कर, और जैसे ही ये देखिए ये डाउन आएगा, जैसे जॉइंट की फॉर्मेशन होगी तो डेफिनेटली आर एस आई भी डाउन आने की कोशिश करेगा। तो इस तरीके से समझे मार्केट में मार्केट में आपको बहुत पैसा कमाने के मौके मिलते हैं, ऐसा नहीं कि कम है, बहुत मौके मिलते हैं। इवन अगर आप hundred point, two hundred point, three hundred point के कंफर्म मूव्स को एंटिसिपेट कर पाओ तो खाली Nifty का इंडेक्स ही आपको अच्छे खासे पैसे कमा के दे सकता है। तो फिलहाल मैं वाइंड अप करता हूँ इस वीडियो को, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो शेयर जरूर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले और साथ के साथ बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। And thank you, thank you for watching the video.